जब हम किसी रासायनिक पदार्थ का संश्लेषण करते हैं तो हमारा उद्देश्य यह होता है कि कम से कम ऊर्जा खर्च या कम से कम लागत में हमारे अधिकांश अभिकारक उत्पाद में परिवर्तित हो पाएं और हमें उत्पाद की अधिकतम मात्रा प्राप्त हो सके। और यदि ऐसा नहीं होता है तो हमें उस रासायनिक अभिक्रिया की प्रायोगिक परिस्थितियों में कुछ परिवर्तन करने की आवश्यकता होती है। और यदि ऐसी स्थिति में हमें उस रासायनिक अभिक्रिया की साम्यावस्था को प्रभावित करने वाले कारकों के विषय में पता हो तो हम उस अभिक्रिया को अग्र दिशा में यानी कि अधिक उत्पाद प्राप्त करने की दिशा में विस्थापित कर सकते हैं। उदाहरण के लिए यदि हमें नाइट्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस को मिलाकर नाइट्रिक ऑक्साइड का उत्पादन करना है, हम जानते हैं कि यह अभिक्रिया एक ऊष्माशोषी उत्क्रमणीय अभिक्रिया है और यह जब हम किसी अभिक्रिया मिश्रण में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन गैस को लेकर अभिक्रिया कराते हैं तो कुछ समय के पश्चात इसमें साम्यावस्था स्थापित हो जाती है। और इसके लिए हम अभिक्रिया पात्र में नाइट्रोजन गैस तथा ऑक्सीजन गैस का मिश्रण लेते हैं और चूंकि यह अभिक्रिया उत्क्रमणीय अभिक्रिया है तो कुछ समय के पश्चात साम्यावस्था स्थापित हो जाती है तथा नाइट्रिक ऑक्साइड का उत्पादन रुक जाता है, लेकिन हमारा उद्देश्य तो है अधिक मात्रा में नाइट्रिक ऑक्साइड प्राप्त करना। तो यदि हमें इस रासायनिक उत्क्रमणीय अभिक्रिया की साम्यावस्था पर पड़ने वाले विभिन्न कारकों के प्रभाव का पता हो तो हम उसमें उस प्रकार का परिवर्तन कर सकते हैं जिससे हमें लगातार अधिक मात्रा में नाइट्रिक ऑक्साइड प्राप्त होती रहे। ये तो हम जानते हैं कि जो साम्यावस्था स्थिरांक केसी है उसका मान अभिकारकों तथा उत्पादों की प्रारंभिक सांद्रता पर निर्भर नहीं करता है, लेकिन यह देखा गया है कि किसी भी साम्य अवस्था में, किसी भी निकाय की साम्यावस्था पर यदि अभिकारकों या उत्पादों की सांद्रता में परिवर्तन किया जाता है तो साम्यावस्था भंग हो जाती है और नेट अभिक्रिया फिर से शुरू हो जाती है, फिर से चलने लगती है और तब तक चलती रहती है जब तक कि पुनः नई साम्यावस्था स्थापित ना हो जाए। इसी तरह से यह जो साम्यावस्था है यह हमने विभिन्न रासायनिक अभिक्रियाओं में सांद्रण के प्रभाव का अध्ययन देखा है। इसी तरह से कई भौतिक प्रक्रमों में हमने ताप तथा दाब के प्रभाव का अध्ययन किया है। उदाहरण के लिए जब हम द्रव वाष्प साम्यावस्था देखते हैं या फिर किसी ठोस को द्रव में विलय करते हैं, उस समय जो साम्यावस्था होती है उस पर हमने देखा है कि ताप तथा दाब में परिवर्तन करने का प्रभाव पड़ता है।
इस तरह से किसी भी रासायनिक अभिक्रिया की साम्यावस्था पर विभिन्न कारकों का परिवर्तन करने पर साम्यावस्था पर क्या प्रभाव पड़ता है, इसके बारे में इसका अनुमान हम ली शातेलिये के सिद्धांत के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। ली शातेलिये ने बताया कि जब किसी निकाय की साम्यावस्था परिस्थितियों को निर्धारित करने वाले कारकों, मुख्य रूप से सांद्रण, ताप तथा दाब में किसी भी प्रकार का परिवर्तन किया जाता है तो साम्यावस्था उस दिशा में अग्रसर हो जाती है जिससे इन किए गए परिवर्तनों के प्रभाव को कम या समाप्त किया जा सके। और ली शातेलिये का यह सिद्धांत भौतिक तथा रासायनिक दोनों ही प्रक्रमों में समान रूप से लागू होता है। रासायनिक साम्यावस्था पर प्रभाव डालने वाले विभिन्न कारकों जैसे कि सांद्रण, ताप, दाब या फिर उत्प्रेरक की उपस्थिति या फिर किसी अक्रिय गैस को मिलाने पर क्या प्रभाव पड़ता है, इसका अध्ययन हम एक-एक करके करेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं किसी रासायनिक अभिक्रिया की साम्यावस्था पर सांद्रण का क्या प्रभाव पड़ता है। किसी भी निकाय की साम्यावस्था पर अभिकारकों तथा उत्पादों की सांद्रता परिवर्तन करने से उसकी साम्यावस्था पर पड़ने वाले प्रभाव का अध्ययन हम ली शातेलिये के सिद्धांत के अनुसार कर सकते हैं। उदाहरण के लिए यदि किसी रासायनिक अभिक्रिया की साम्यावस्था पर हम अभिकारक या उत्पाद की सांद्रता में वृद्धि करते हैं या उसकी मात्रा मिलाते हैं तो साम्यावस्था उस दिशा में अग्रसर होती है जिससे इस मिलाए गए पदार्थ का उपयोग हो सके। दूसरी ओर यदि किसी रासायनिक उत्क्रमणीय अभिक्रिया की साम्यावस्था पर यदि हम अभिकारकों या उत्पादों की सांद्रता में कमी करते हैं या इन्हें अभिक्रिया मिश्रण में से निकाल लेते हैं तो अभिक्रिया उस दिशा में अग्रसर होती है या साम्यावस्था उस दिशा में विस्थापित हो जाती है जिससे इन निकाले गए पदार्थों की पूर्ति हो सके या इनका पुनः निर्माण हो सके। इस प्रकार हम कह सकते हैं या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि यदि किसी रासायनिक साम्यावस्था पर हम अभिकारकों और उत्पादों की सांद्रताओं में किसी भी प्रकार का परिवर्तन करते हैं तो जो अभिक्रिया मिश्रण है या साम्य मिश्रण है उसकी सांद्रता में इस प्रकार से परिवर्तन होता है कि जिससे मिलाए गए पदार्थों या निकाले गए पदार्थों की मात्रा को संतुलित किया जा सके या इन मिलाए गए पदार्थों या निकाले गए पदार्थों की सांद्रता के कारण जो परिवर्तन आया है उसे, उसके प्रभाव को कम किया जा सके या उसे समाप्त किया जा सके। आइए इसे हम एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं।
मान लीजिए हम हाइड्रोजन गैस तथा आयोडीन गैस, इन दोनों के मिश्रण से हाइड्रोजन आयोडाइड गैस का निर्माण कर रहे हैं। हम जानते हैं कि यहाँ पर हाइड्रोजन के एक मोल आयोडीन के एक मोल से क्रिया करते हैं तथा हाइड्रोजन आयोडाइड के दो मोल बनाते हैं और इस अभिक्रिया में कुछ समय के पश्चात साम्यावस्था स्थापित हो जाती है। जब इस अभिक्रिया में साम्यावस्था स्थापित हो चुकी है, उसके पश्चात यदि अब हम इसमें हाइड्रोजन की कुछ मात्रा डालते हैं तो यहाँ पर ले शातेलिए के नियम के अनुसार अभिक्रिया उस दिशा में अग्रसर होगी जिससे इस मिलाए गए हाइड्रोजन का उपयोग हो सके। स्पष्ट है कि यहाँ पर अब हाइड्रोजन आयोडीन के साथ मिलकर अधिक मात्रा में हाइड्रोजन आयोडाइड बनाएंगे और इस तरह से अभिक्रिया अग्र दिशा की ओर विस्थापित हो जाएगी तथा साम्यावस्था भी अग्र दिशा की ओर विस्थापित हो जाएगी। यहाँ पर हम बता दें कि इस प्रकार से जो नई साम्यावस्था परिस्थिति उत्पन्न होगी उस समय जो अभिकारकों या उत्पादों की सांद्रता होगी वह इन पदार्थों को मिलाने से पहले जो अभिकारकों और उत्पादों की सांद्रता थी उससे भिन्न होती है, उससे या तो कम हो सकती है या फिर उससे अधिक हो सकती है। इसे हम अभिक्रिया भागफल के द्वारा भी समझ सकते हैं। इसी अभिक्रिया के लिए जब हम QC का मान निकालते हैं तो यह होता है हाइड्रोजन आयोडाइड की कंसंट्रेशन की पावर टू डिवाइडेड बाय हाइड्रोजन की कंसंट्रेशन इनटू आयोडीन का कंसंट्रेशन। स्पष्ट है कि यदि यहाँ पर हम हाइड्रोजन की सांद्रता बढ़ाते हैं तो कि क्योंकि हाइड्रोजन यहाँ पर हर में है, डिनोमिनेटर में है और इसलिए इससे QC का मान कम हो जाएगा। और हम जानते हैं कि जब QC का मान कम हो जाता है तो अभिक्रिया अग्र दिशा की ओर बढ़ने लगती है, यानी कि यहाँ पर अब अधिक मात्रा में हाइड्रोजन और आयोडीन मिलकर हाइड्रोजन आयोडाइड का निर्माण करेंगे और यह क्रिया तब तक चलती रहेगी जब तक कि QC का मान KC के मान से बराबर ना हो जाए, यानी कि फिर से एक नई साम्यावस्था स्थापित ना हो जाए। यहाँ पर हम बता दें कि दूसरी ओर यदि हम उत्पाद की मात्रा को कम कर देते हैं, यदि अभिक्रिया मिश्रण से या साम्यावस्था परिस्थितियों से जो उत्पाद प्राप्त है उसकी मात्रा को कम कर देते हैं, तब भी अभिक्रिया की साम्यावस्था अग्र दिशा की ओर विस्थापित हो जाती है। यही कारण है कि जो औद्योगिक परिस्थितियां होती हैं या औद्योगिक निर्माण किए जाते हैं वहां पर बनने वाले उत्पाद को अपने स्थान से हटा देना अब अग्र अभिक्रिया की अभिक्रिया को अग्र दिशा में फॉरवर्ड करने का एक बहुत ही उपयोगी तरीका होता है, क्योंकि यहाँ पर हम बता दें कि खासकर जो उत्पाद होते हैं यदि गैसी हो या फिर द्रव अवस्था में हो तो उनका निष्कासन और भी सरल हो जाता है। उदाहरण के लिए जब अमोनिया का औद्योगिक निर्माण किया जाता है नाइट्रोजन और हाइड्रोजन गैस के द्वारा, तो उस स्थिति में चूँकि अमोनिया गैसीय अवस्था में प्राप्त होती है और इसे बड़ी आसानी के से द्रवीभूत किया जा सकता है, तो जैसे ही अमोनिया बनती जाती है उसे द्रवीभूत करके वहाँ से हटाते जाते हैं, जिससे उत्पाद की तरफ जो सांद्रता जो है वह कम हो जाती है और इसकी वजह से जो साम्यावस्था है वह अग्र दिशा की ओर विस्थापित हो जाती है। इसका मतलब यह हुआ कि अब नाइट्रोजन और हाइड्रोजन अधिक मात्रा में क्रिया करते हैं और अधिक से अधिक अमोनिया का निर्माण करने लगते हैं। इसी तरह से एक और उदाहरण ले सकते हैं हम, कैल्शियम ऑक्साइड का निर्माण। जब कैल्शियम ऑक्साइड जो कि भवन निर्माण का एक मुख्य पदार्थ होता है, तो वहाँ पर हम इसका निर्माण कैल्शियम कार्बोनेट के तापीय विघटन से करते हैं। और इस स्थिति में भी यदि हमें कैल्शियम ऑक्साइड की अधिक मात्रा प्राप्त करनी होती है तो इसके लिए उत्पाद में कैल्शियम ऑक्साइड के साथ बनने वाली जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है इसे लगातार वहाँ से हटाया जाता है, और जिससे कि अभिक्रिया, क्योंकि उत्पादों की तरफ यहाँ पर सांद्रता कम हो जाती है, इसलिए अभिक्रिया अग्र दिशा की ओर चलने लगती है तथा एक नई साम्यावस्था स्थापित होती है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि उत्क्रमणीय अभिक्रियाओं की साम्यावस्था पर यदि हम अभिकारकों या उत्पादों की सांद्रता में परिवर्तन कर दें तो हमें इच्छित उत्पाद इच्छित मात्रा में प्राप्त हो सकते हैं। आइए अब हम रासायनिक साम्यावस्था पर सांद्रता के प्रभाव का अध्ययन करने के लिए एक प्रयोग करते हैं। इसके लिए हम एक विलयन ले रहे हैं। यह विलयन है आयरन नाइट्रेट का। इसके लिए हम फेरिक क्लोराइड का विलयन भी ले सकते हैं। दूसरा हमने विलयन लिया है पोटेशियम थायोसाइनेट का। आप देख सकते हैं कि जो आयरन नाइट्रेट का विलयन है वह कुछ पीले रंग का है, जबकि पोटेशियम थायोसाइनेट का विलयन रंगहीन होता है। अब एक परखनली में हम आयरन नाइट्रेट की कुछ मात्रा लेते हैं तथा इसमें एक दो बूंद पोटेशियम थायोसाइनेट की डालते हैं। अब देख सकते हैं कि जैसे ही इनके बीच क्रिया होती है तो एक गहरे लाल रंग का विलयन प्राप्त होता है, यानी कि जो कि ब्लड रेड कलर का विलयन आपको दिखाई दे रहा है। यह जो विलयन है वह आयरन थायोसाइनेट एक नए कॉम्प्लेक्स बनने की वजह से हो रहा है, यानी कि यहाँ पर जो आयरन नाइट्रेट हमने लिया था उसकी क्रिया जब पोटेशियम थायोसाइनेट से होती है तो जो प्रोडक्ट बनता है वह होता है आयरन थायोसाइनेट, और आयरन थायोसाइनेट बनने की वजह से ये जो ब्लड रेड कलर हमें प्राप्त होता है। अब इस बने हुए आयरन थायोसाइनेट जो कि गहरे लाल रंग का है, इसे हम तीन अलग-अलग परखनलियों में लेते हैं। इसे कुछ तनु करके लेते हैं ताकि जो रंग की तीव्रता है वह कुछ कम हो जाए। अब इसे तीन अलग-अलग परखनलियों में लेकर हम इस पर आयरन की सांद्रता बढ़ाने या थायोसाइनेट की सांद्रता बढ़ाने या फिर इनकी सांद्रता कम करने पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसको देखते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं टेस्ट ट्यूब नंबर एक, जिसमें हम फेरिक नाइट्रेट की कुछ मात्रा मिलाते हैं। जैसे ही हम फेरिक नाइट्रेट की कुछ मात्रा मिलाएंगे, यह अभिक्रिया अग्र दिशा की ओर फॉरवर्ड हो जाएगी और अधिक मात्रा में आयरन थायोसाइनेट बनेंगे, जिसकी वजह से आप देख सकते हैं कि जो टेस्ट ट्यूब के विलयन का रंग है पुनः तीव्र हो जाता है, गहरा हो जाता है। दूसरी ओर दूसरे टेस्ट ट्यूब में यदि अब हम यहाँ पर कुछ मात्रा में पोटेशियम थायोसाइनेट की एक दो बूंद डालते हैं तो यहाँ पर भी हम देखते हैं कि पुनः हमें गहरा लाल रंग प्राप्त होता है, क्योंकि अब भी क्योंकि हमने यहाँ पर अभिकारक की सांद्रता में बढ़ोतरी की है, इसलिए अभिक्रिया पुनः अग्र दिशा की ओर फॉरवर्ड होगी और इस तरह से हमें अधिक मात्रा में आयरन थायोसाइनेट बनेंगे, जिसकी वजह से पुनः जो परख नली का विलयन है वह गहरे लाल रंग का हो जाता है। अब तीसरी परख नली में हम डालते हैं अमोनियम क्लोराइड। अब यहाँ पर जो अमोनियम क्लोराइड है यह काम करती है थायोसाइनेट की सांद्रता को कम करने का, क्योंकि जैसे ही हम इसमें अमोनियम क्लोराइड डालते हैं, अमोनियम क्लोराइड में से जो अमोनियम है वह थायोसाइनेट के साथ मिलकर अमोनियम थायोसाइनेट कॉम्प्लेक्स का निर्माण कर देती है, जो कि रंगहीन होता है, जिससे कि अभिक्रिया मिश्रण में थायोसाइनेट आयनों की कमी हो जाती है और इसकी वजह से इसकी पूर्ति करने के लिए अब अभिक्रिया की साम्यावस्था यहाँ पर बाएं दिशा की ओर विस्थापित हो जाती है, जिसके फलस्वरूप जो आयरन थायोसाइनेट बने हुए थे, जो गहरे लाल रंग के थे, वो टूटते हैं ताकि यहाँ पर जो बाईं ओर थायोसाइनेट की जो सांद्रता में कमी आई है उसकी पूर्ति होने लगे। और इस तरह से यहाँ पर हम देखेंगे कि चूंकि यहाँ पर आयरन थायोसाइनेट जिसकी वजह से विलयन गहरे लाल रंग का है उसकी सांद्रता कम होती जाएगी, इसलिए जो रंग है उसकी लाल रंग की तीव्रता भी कम होती जाती है, जो यह दर्शाता है कि अभिक्रिया अब पश्च दिशा की ओर अग्रसर हो रही है। इसी तरह से यदि इस अभिक्रिया में हम ऑक्सैलिक एसिड का सॉल्यूशन डाल दें तो ऑक्सैलिक एसिड का सॉल्यूशन जब हम डालते हैं तो यहाँ पर वह जो ऑक्सैलिक एसिड है वो आयरन के साथ मिलकर आयरन ऑक्सैलेट नामक कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं, जिसका रंग हल्का होता है। और इसकी वजह से चूँकि यहाँ पर अब अभिक्रिया मिक्सचर में आयरन के आयनों की सांद्रता कम हो जाती है, जिसकी वजह से इसकी पूर्ति करने के लिए अब पुनः आयरन थायोसाइनेट टूटकर यहाँ पर आयरन तथा आयन तथा थायोसाइनेट आयन बनाने लगते हैं, जिससे पुनः साम्यावस्था स्थापित हो जाती है। लेकिन चूँकि यहाँ पर अब आयरन थायोसाइनेट के अणु टूट रहे हैं, इसकी वजह से इसकी जो लाल रंग है उसकी तीव्रता में कमी हो जाती है। तो इस तरह से यह प्रयोग दर्शाता है कि किस प्रकार से अभिकारकों की सांद्रता बढ़ाने पर अभिक्रिया अग्र दिशा की ओर फॉरवर्ड होती है तथा यहाँ पर अभिकारकों की सांद्रता कम कर देने पर अभिक्रिया किस प्रकार पश्च दिशा की ओर फॉरवर्ड होती है। तो इस तरह से हम समझ सकते हैं कि यदि किसी उत्क्रमणीय रासायनिक अभिक्रिया है, उसकी साम्यावस्था पर अभिकारकों या उत्पादों की सांद्रता में परिवर्तन करते हैं तो अभिक्रिया एक निश्चित दिशा में चलने लगती है या साम्यावस्था विस्थापित हो जाती है। आइए अब जानते हैं किसी निकाय की साम्यावस्था पर दाब का क्या प्रभाव पड़ता है। किसी भी गैसीय अभिक्रिया में आयतन परिवर्तन के द्वारा जब हम दाब में परिवर्तन करते हैं तो निश्चित रूप से उत्पादों की मात्रा में परिवर्तन होता है। लेकिन इसके लिए कुछ शर्तें हैं, जैसे कि किसी भी गैसीय निकाय में यदि अभिकारकों तथा मोलों की संख्या भिन्न-भिन्न है तब तो दाब परिवर्तन करने से साम्यावस्था में परिवर्तन होता है। लेकिन यदि अभिकारक और उत्पाद के मोलों की संख्या समान होती है तो उस पर दाब का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। इसी तरह से दूसरी ओर यदि जो निकाय है वह विषमांगी है, यानी कि वहां पर अभिकारक या उत्पाद एक से अधिक भौतिक अवस्था में होते हैं, तो इस स्थिति में ली शातेलिए सिद्धांत के अनुसार ठोसों तथा द्रवों की सांद्रता पर दाब के प्रभाव को उपेक्षित या नेग्लेक्ट कर लिया जाता है। और इस स्थिति में हम यह देखते हैं कि यदि उसमें गैसीय अभिकारक या उत्पाद होंगे तभी उसमें दाब का प्रभाव पड़ता है। आइए अब हम इसे एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं। यहाँ पर हमने एक अभिक्रिया पात्र लिया है जिसमें हम कार्बन मोनोऑक्साइड तथा हाइड्रोजन की क्रिया कराते हैं, जिसके फलस्वरूप हमें मीथेन गैस प्राप्त होती है तथा जल बनता है। इस अभिक्रिया में हम देख रहे हैं कि अभिकारक के मोलों की संख्या चार है जबकि उत्पाद के मोलों की संख्या दो है।
अब इस अभिक्रिया मिश्रण में यदि हम पिस्टन के द्वारा आयतन इसका आधा कर देते हैं, जितना आयतन पहले था उसके आयतन को आधा कर देते हैं, इसका मतलब यह हुआ कि यह हम दाब को दुगना कर देते हैं। तो चूंकि आयतन कम हो गया है और कम आयतन में कम ही अणु ज़्यादा सुविधाजनक स्थिति में रह सकते हैं, तो इसलिए यहाँ पर आयतन कम कर देने से मोलों की संख्या या सांद्रता उस ओर अग्रसर होगी जिससे यहाँ पर मोलों की संख्या को कम किया जा सके, यानी कि अभिक्रिया उस दिशा में अग्रसर होगी जिससे दाब बढ़ाने पर आयतन में जो कमी आई है, जिसके फलस्वरूप जो मोलों की संख्या में वृद्धि हो रही है, उसे कम किया जा सके। स्पष्ट है कि यदि इस अभिक्रिया मिश्रण में हम दाब बढ़ाते हैं तो कार्बन मोनोऑक्साइड तथा हाइड्रोजन गैस आपस में और अधिक क्रिया करेंगे तथा ये अग्र दिशा की ओर अग्रसर होंगे, क्योंकि उत्पाद की तरफ हम देख रहे हैं कि मोलों की संख्या कम है। यानी कि इस अभिक्रिया में साम्यावस्था उस दिशा में अग्रसर होगी जिससे मोलों की संख्या कम हो या फिर दाब कम हो, क्योंकि ला शातेलिए का नियम यही कहता है कि यदि हम किसी, अ, साम्यावस्था में किसी परिस्थिति में परिवर्तन करते हैं तो परिवर्तन, जो नया परिवर्तन है वो इस तरह से अपने आप को अरेंज करता है या इस प्रभाव को कम करने की कोशिश करता है। क्योंकि यहाँ पर हम दाब बढ़ा रहे हैं तो अब साम्यावस्था उस दिशा में अग्रसर होगी जिससे ये बढ़े हुए दाब की पूर्ति की जा सके या बढ़े हुए दाब को कम किया जा सके, और इसके लिए अभिक्रिया उस दिशा में अग्रसर होगी जिस ओर मोलों की संख्या कम हो रही है या अणुओं की संख्या कम हो रही है। स्पष्ट है कि अभिक्रिया अग्र दिशा में आगे बढ़ेगी क्योंकि अग्र दिशा में जाने से मोलों की संख्या कम होती है। इसे हम, अ, अभिक्रिया भागफल के द्वारा भी समझ सकते हैं। यदि हम इस अभिक्रिया के लिए अभिक्रिया भागफल लिखते हैं तो यह होगी, अ, मीथेन की कंसंट्रेशन इनटू, अ, जल की concentration divided by carbon monoxide की कंसंट्रेशन इनटू हाइड्रोजन की कंसंट्रेशन की पावर 3। अब इस कंसंट्रेशन में यदि हम दाब को बढ़ाते हैं, दाब को दुगना करते हैं, तो यहाँ पर मोलों की संख्या भी बढ़ जाएगी, दुगनी हो जाएगी। तो यदि हम इसमें 2 का गुणा कर दें तो यहाँ पर हमें जो, अ, उत्पाद होंगे उनके मोलों की संख्या कुल प्राप्त हो रही है 4, जबकि डिनोमिनेटर में जो अभिकारक हैं उनके मोलों की संख्या प्राप्त हो रही है 16। और यदि हम इन्हें कैंसिल करते हैं तो यहाँ पर हमें Q C is equal to प्राप्त होता है के सी बाई फोर। स्पष्ट है कि यहाँ पर जो क्यू सी का मान है वह के सी की तुलना में 4 गुना कम हो गया है।
स्पष्ट है कि यहाँ पर अब केसी का मान बढ़-, बढ़ाने के लिए अभिकारक अधिक संख्या में आपस में क्रिया करेंगे तथा उत्पाद का निर्माण करेंगे और अभिक्रिया अग्र दिशा की ओर अग्रसर होगी तथा साम्यावस्था भी अग्र दिशा की ओर फॉरवर्ड डायरेक्शन में विस्थापित हो जाएगी और तब तक चलती रहेगी। यहाँ पर, अ, जो, अ, इनके निर्माण की क्रिया कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन, अ, की क्रिया तब तक होती रहेगी जब तक कि, अ, क्यूसी का मान केसी के मान के बराबर नहीं हो जाता। इसे हम एक और उदाहरण के द्वारा समझते हैं। यहाँ पर हमारे पास अभिक्रिया है जिसमें हम कोक यानी कि, अ, कार्बन की क्रिया जब कार्बन डाइऑक्साइड से कराते हैं तो कार्बन मोनोऑक्साइड प्राप्त होती है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये जो अभिकारक हैं उनके भी मोलों की संख्या दो है तथा जो उत्पाद हैं उनके भी मोलों की संख्या दो है। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो अभिकारक है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड वह तो गैसीय अवस्था में है, लेकिन जो कार्बन है वह ठोस अवस्था में है। और ली शातेलिये के सिद्धांत के अनुसार हम, अ, साम्यावस्था में जो ठोस पदार्थ होंगे उनके, उन पर पड़ने वाले दाब के प्रभाव को उपेक्षित कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर, अ, जो मोलों की संख्या होगी वह अभिकारक की तरफ एक है जबकि उत्पाद की तरफ दो है। स्पष्ट है कि ली शातेलिये के सिद्धांत के अनुसार जब इस साम्यावस्था पर दाब बढ़ाया जाएगा तो अभिक्रिया पश्च दिशा की ओर अग्रसर होगी, क्योंकि दाब बढ़ाने से जो, अ, मोलों की संख्या, अ, में बढ़ोतरी हो रही है या आयतन में जो कमी आ रही है उसकी पूर्ति करने के लिए अभिक्रिया अधिक मोलों से कम मोलों की संख्या की तरफ फॉरवर्ड होगी और इसीलिए अभिक्रिया यहाँ पर पश्च दिशा की ओर फॉरवर्ड होगी, यानी कि जो कार्बन मोनोऑक्साइड बनकर तैयार हुई है वह टूटकर वापस कार्बन डाइऑक्साइड तथा कार्बन में परिवर्तित हो जाएगी। तो इस तरह से इस अभिक्रिया में मोलों की संख्या, अ, चूंकि, अ, पश्च दिशा में मोलों की संख्या कम है, अतः अभिक्रिया विपरीत दिशा की ओर अग्रसर होगी। तो इस तरह से हम ली शातेलिये सिद्धांत के अनुसार, अ, किसी भी अभिक्रिया की साम्यावस्था पर दाब का क्या प्रभाव पड़ता है इसके विषय में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं किसी निकाय की साम्यावस्था पर अक्रिय गैस मिलाने से क्या प्रभाव पड़ता है। किसी भी गैस में, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर हम ले रहे हैं हाइड्रोजन और आयोडीन गैस का मिश्रण और जिसके फलस्वरूप, अ, आपस में ये क्रिया करके बनाएंगे हाइड्रोजन आयोडाइड गैस।
इस अभिक्रिया मिश्रण में यदि हम कोई अक्रिय गैस, मान लीजिए आर्गन, मिला देते हैं तो इस अभिक्रिया में इसकी साम्यावस्था पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर जो मिलाई गई गैस आर्गन है वह किसी भी अभिकारक के साथ कोई क्रिया नहीं करेगी, ना तो उत्पाद के साथ कोई क्रिया करेगी, और इसीलिए यहाँ पर अभिकारक और उत्पाद की सांद्रता में कोई परिवर्तन नहीं होगा। यही वजह है कि किसी भी अभिक्रिया की साम्यावस्था पर यदि हम कोई अक्रिय गैस मिलाते हैं तो उसके मिलाने से साम्यावस्था पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है।